Hello everyone, good morning to all of you. Target competition YouTube channel में आपका स्वागत है। सो गाइस, आज हम करने वाले हैं THE HINDU EDITORIAL की vocabulary और आज है 30 अप्रैल 2020। तो देखते हैं आज के लिए कौन-कौन से वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। So let's start the session. इसके अलावा अगर आपने हमारी previous videos नहीं देखी हैं THE HINDU ERROR DETECTION की, THE HINDU EDITORIAL जो है उससे मैं एरर डिटेक्शन कराती हूँ इवनिंग के 5 पी एम वाले लाइव सेशन में। तो आपने अगर वो अटेंड नहीं किया है तो आप 5 पी एम पर आज रेडी रहिएगा। 5 पी एम पर डेली हम करते हैं लाइव क्विज सेशन, तो वहाँ पर आप आके लाइव क्विज सेशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने फिलर्स की, क्लोज टेस्ट की, important rules of English grammar and error detection, इन सभी की videos, इसके अलावा इडियम्स एंड फ्रेजेस एंड और भी बहुत सारी videos हैं जो ऑलरेडी मैं अपने channel पर यानी कि target competition पर अपलोड कर चुकी हूँ। तो अगर आपने वो नहीं देखे हैं आप उन्हें देख सकते हैं। आप target competition channel के Playlist में जाके देख सकते हैं। इसके अलावा आपको इस video के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में सारी videos की Playlist मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सो देखिए हमारा फर्स्ट वर्ड क्या है, जेपर्डी। जेपर्डी का मतलब क्या होता है, जोखिम यानी कि रिस्क। जब हम रिस्क बोलते हैं, रिस्क मतलब क्या होता है, जोखिम होता है। तो ये जोखिम जो होता है उसको हम यानी कि रिस्क जो होता है उसको हम और क्या बोल सकते हैं, तो उसको हम बोल सकते हैं और जेपर्डी, क्योंकि जेपर्डी का मतलब भी होता है रिस्क। ठीक है, अब देखिए इसके English में क्या बोलेंगे, डेंजर ऑफ लॉस, हार्म और फेलियर। डेंजर ऑफ लॉस मतलब एक तरह से कुछ खोने का खतरा या फिर लॉस होने का खतरा या हार्म होने का खतरा, फेलियर होने का खतरा। ठीक है, तो डेंजर ऑफ लॉस या फिर हार्म या फिर फेलियर उसे बोलते हैं रिस्क यानी कि जोखिम, और इसी को और क्या बोलते हैं, जेपर्डी। ठीक है, सो जेपर्डी का मतलब होता है रिस्क। नेक्स्ट होता है पीजेंट। पीजेंट का मतलब देखिए क्या होता है, पेजेंट, पेजेंट का मतलब होता है फार्मर क्लास यानी कि कृषक वर्ग। पेजेंट का मतलब क्या होता है, कोई ऐसा वर्ग जो फार्मर वाला हो यानी कि कृषक वर्ग हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे मैंने दिया हुआ है, a peasant is a member, a peasant is a member of a traditional class of farmers, यानी कि फार्मर्स की जो ट्रेडिशनल क्लास है उसका कोई मेंबर अगर है तो उसको बोलेंगे पेजेंट। आइदर लेबरर्स और ओनर्स ऑफ स्मॉल फार्म्स, फिर चाहे वो लेबरर्स भी हो सकते हैं। जैसे फार्मर्स का जो ट्रेडिशनल क्लास है उसमें क्या कौन कौन आता है, फार्मर्स आते हैं, इसके अलावा उसमें काम करने वाले लेबरर्स आते हैं, इसके अलावा उसमें काम करने वाले जो ओनर्स हैं, ओनर्स भी आते हैं ना, स्मॉल फार्म्स के ओनर्स। सो ये जो पूरी फार्मर क्लास है, ट्रेडिशनल क्लास, उसमें जितने भी मेंबर होते हैं उन सभी को बोला जाता है पेजेंट। क्या बोला जाता है, पेजेंट, यानी कि हिंदी में कृषक वर्ग यानी कि farmer class. So I hope this is clear. Next word क्या है गाइस, एक्सटोल। एक्सटोल का मतलब क्या होता है, प्रशंसा यानी कि प्रेस करना, किसी की तारीफ करना। और प्रेस किस तरह से, एंथुसियास्टिकली। एंथुसियास्टिकली का मतलब होता है उत्साह से।
ठीक है, एक्साइटमेंट से। सो, किसी की प्रशंसा करना यानी कि एक्सटोल करना। प्रेज सिनोनिम क्या होता है? एक्सटोल होता है। तो प्रेज एंड एक्सटोल दोनों की मीनिंग सेम है। प्रेज करना यानी कि किसी की प्रशंसा करना और एक्सटोल का मतलब भी वही होता है किसी की प्रशंसा करना। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं क्लमजी। क्लमजी का मतलब होता है ऑकवर्ड यानी कि बेढंगा, यानी कि कोई पर्सन क्लमजी है यानी कि ऑकवर्ड है, किस तरह से उसकी मूवमेंट ऑकवर्ड है, वो चीज़ों को जिस तरह से हैंडल करता है वो चीज़ ऑकवर्ड है, तो ऐसे पर्सन को बोलते हैं क्लमजी यानी कि बेढंगा। ठीक है, सो क्लमजी यानी कि awkward person. If a person is awkward then you can tell him clumsy. Okay, next word देखिए क्या होता है, हार्बिंजर। हार्बिंजर का मतलब क्या होता है? प्रीडिसेसर यानी कि अग्रदूत, यानी कि जो पूर्वज होते हैं वो। प्रीडिसेसर का मतलब क्या होता है? पूर्वज। सो पूर्वज यानी कि अ पर्सन और thing that announces और signals the approach of another. पूर्वज ही, जैसे पूर्वज का काम होता है वैसे ही चल के जो उनके आगे आने वाली पीढ़ियां हैं वो करती हैं। तो इसलिए यहाँ पे बोला गया है कि कोई ऐसा पर्सन या थिंग that announces और signals the approach of another. जैसे हमारे पूर्वज हमें बता के गए कि हमें किस तरह से रहना है, किस तरह से बिहेव करना चाहिए, किस तरह से समाज में सबकी हेल्प करनी चाहिए, तो वही हमारे जो पूर्वज हैं जो करके गए हैं उनको बोलते हैं क्या? प्रीडिसेसर। और उनको क्या बोलते हैं? हार्बिंजर। हार्बिंजर मतलब सीधा सीधा प्रीडिसेसर। ओके, हार्बिंजर मतलब सीधा सीधा प्रीडिसेसर यानी कि पूर्वज। अब देखिए और क्या है, क्वेंच। क्वेंच का मतलब देखिए क्या होता है, सेटिस्फाइड यानी कि संतुष्ट, यानी कि अपनी प्यास को बुझाना। जैसे कि जब आपको प्यास लगती है बहुत तेज़ तो आप क्या करते हो, पानी पीने जाते हो और पानी पीकर अपनी प्यास को बुझा लेते हो, तो उसे बोलते हैं क्वेंच करना यानी कि प्यास बुझाना, यानी कि सेटिस्फाई करना। सेटिस्फाई मतलब अपनी प्यास बुझा ली पानी से। ठीक है, सो क्वेंच का मतलब होता है सेटिस्फाई करना, satisfy one's thirst by drinking. So quench मतलब प्यास बुझाना। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या होता है, रैंगलिंग। रैंगलिंग का मतलब होता है बार्गेनिंग यानी कि मोल भाव करना। रैंगलिंग का मतलब क्या होता है, बार्गेनिंग यानी कि मोल भाव करना। अब ये वर्ड तो सबको पता होगा अच्छे से, सभी करते हैं मोल भाव, बार्गेनिंग। सो रैंगलिंग मतलब बार्गेनिंग यानी कि have a long complicated dispute और आर्ग्यूमेंट। बार्गेनिंग करते हैं तो क्या होता है, एक लॉन्ग डिस्कशन होता है, एक तरह का डिस्कशन क्या आर्ग्यूमेंट होता है, कॉम्प्लिकेटेड डिस्प्यूट हो जाता है फिर वो, नहीं नहीं इतने का, नहीं नहीं इतने का, इन इस तरह से। सो, बार्गेनिंग में क्या होता है, एक तरह का लॉन्ग कॉम्प्लिकेटेड डिस्प्यूट ही तो होता है, वो आर्ग्यूमेंट ही तो होता है। सो, उसको बोलते हैं बार्गेनिंग को रैंगलिंग, यानी कि मोल भाव। क्या बोलते हैं? रैंगलिंग। ओके, नेक्स्ट देखिए क्या है, पीची। पीची का मतलब होता है गुड, यानी कि अच्छी। कोई चीज़ अगर अच्छी है तो हम उसे गुड तो बोलते ही हैं, इसके अलावा हम पीची भी बोल सकते हैं, that this is so peachy. And इसके अलावा आप कोई चीज़ जिसका कलर पीच जैसा है उसको आप पीची बोल सकते हो, peachy colour. Okay, so peachy मतलब अच्छी होना, यानी कि गुड होना, इसके अलावा उसके कलर से भी, यानी कि पीची कलर। ठीक है, सो ये होते हैं इसके मीनिंग। नेक्स्ट देखिए क्या होता है, बिविच। बिविच का मतलब होता है आकर्षक, यानी कि अट्रैक्टिव। कोई चीज़ अगर अट्रैक्टिव है तो हम उसे और क्या बोल सकते हैं अट्रैक्टिव के अलावा? बीविच बोल सकते हैं। अगर कोई ड्रेस अट्रैक्टिव है तो आप उसे बीविच बोल सकते हो। अट्रैक्टिव तो हर कोई यूज़ करता है, आप थोड़ा डिफरेंट वर्ड यूज़ करो। डिफरेंट वर्ड क्या है? बीविच। और बीविच का मतलब ये होता है अट्रैक्टिव। सो जीरंड और present participle cast a spell over someone. इसके अलावा बीविच जो है एक और मीनिंग होता है इसका, वो ये होता है बीविच करना किसी को। बीविच करने का मतलब है किसी को अपने वश में कर लेना, यानी कि किसी पर मैजिक करके उसको अपने कंट्रोल में कर लेना, उसे कहते हैं बीविच, यानी कि उसको अपनी तरफ आकर्षित कर लेना। So this is also called bewitch. Okay, so I hope this is clear. Let's move to the next word. Next word देखिए क्या होता है, एक्सियम। एक्सियम का मतलब होता है सेइंग। आपने सेइंग सुना होगा, सेइंग वो चीज़ें जैसे कहावतें जो होती हैं, कहावतें को english में बोलते हैं सेइंग। ठीक है, कहावतें को ही english में बोला जाता है सेइंग, यानी कि हिंदी में बोलते हैं सूक्ति या कहावतें। सो अ स्टेटमेंट और preposition, proposition which is regarded as being established, accepted और सेल्फ एविडेंटली ट्रू, यानी कि कोई ऐसी लाइन या कोई ऐसी सेइंग जो कि स्टेबलाइज्ड हो, एक्सेप्टेड हो एंड सेल्फ एविडेंटली ट्रू हो। जैसे कि कोई सेइंग बोलते हैं हम कि बहुत सारी सेइंग होती हैं, तो ईद का चाँद जैसे इस तरह की, तो ये सेइंग जो है वो स्टेबलाइज्ड हैं, राइट, पहले से। इसके अलावा वो एक्सेप्टेड भी हैं, सभी लोग इन सेइंग को मानते हैं और इनको ज़रूरत के अनुसार यूज भी करते हैं। जब कोई ऐसी कंडीशन आती है तो वो सेइंग बोलते हैं, कहावतें बोलते हैं, तो यानी कि वो एक्सेप्टेड है तभी तो बोलते हैं। इसके अलावा सेल्फ एविडेंटली ट्रू, यानी कि जो कहावतें हैं वो सत्य भी हैं, सच भी हैं, यानी कि ट्रू भी हैं। जो भी कहावतें हैं, सेइंग्स हैं, उनमें वाकई में एक ट्रूनेस, ट्रूथनेस है, यानी कि हमने जैसे बोलते हैं ईद का चाँद होना, कब बोलते हैं? जब कोई बहुत टाइम बाद दिखाई दे या कोई आए तो उसे बोलते हैं ईद का चाँद। तो ये क्या है? एक्सेप्टेड है, स्टेबलाइज्ड है एंड ट्रू है। दैट्स वाई हम इस सेइंग को मानते हैं। तो इसी तरह से जितनी भी सेइंग होती हैं वो क्या होती हैं? सेल्फ एविडेंटली ट्रू होती हैं, अपने आप में ही वो सत्य होती हैं, एक्सेप्टेड होती हैं सोसाइटी में एंड स्टेबलाइज्ड है वो ऑलरेडी। सो इसीलिए जो सेइंग होती हैं उनको ये सब बोला जाता है stabilised, accepted and self evidently true. And saying के अलावा हम और क्या बोल सकते हैं सेइंग को? सेइंग का दूसरा नाम क्या है? उसका दूसरा नाम है एक्सियम। सो एक्सियम मतलब ये होता है सेइंग, ठीक है। I hope this is clear. अब देखिए इनएक्सप्लिकेबल, इनएक्सप्लिकेबल का मतलब क्या होता है? इनएक्सप्लिकेबल का मतलब होता है अनएक्सप्लेनेबल, यानी कि रहस्यमय, किसी चीज़ का रहस्यमय होना, यानी कि ऐसी कोई चीज़ जिसको एक्सप्लेन करना मुश्किल हो, अनेबल टू बी एक्सप्लेन्ड और अकाउंटेड फॉर। किसी चीज़ को अगर एक्सप्लेन करना मुश्किल है तो वो अनएक्सप्लेनेबल कहलाएगी और उसी को बोलते हैं इनएक्सप्लिकेबल। क्या बोलते हैं? Inexplicable. So I hope this is clear. Inexplicable का मतलब होता है unexplainable. Something which is unexplainable will be called inexplicable. Hope this is clear. Next word है आफ्टरमैथ। आफ्टरमैथ का मतलब होता है रिजल्ट, यानी कि हिंदी में परिणाम। सो, जैसे कि मैंने आपको कल एक वर्ड कराया था गाइस, कॉन्सिक्वेंसेस। कॉन्सिक्वेंसेस मैंने कराया था ना, सो उस कॉन्सिक्वेंसेस में मैंने आपको बताया था किसी भी बैड रिजल्ट को, यानी कि हमने कुछ गलत काम कर दिया तो उसका जो रिजल्ट होगा वो बैड आएगा, तो किसी भी बैड रिजल्ट को हम कॉन्सिक्वेंसेस बोलते हैं। सेम यहाँ पर भी है, आफ्टरमैथ भी बैड रिजल्ट को ही बोलते हैं। सो आप कॉन्सिक्वेंसेस का जो साइनोनिम है वो आफ्टरमैथ लिख सकते हो, ठीक है। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब ये होता है बैड रिजल्ट एंड आफ्टरमैथ का मतलब ये होता है बैड रिजल्ट। द कॉन्सिक्वेंसेस और after effects of a significant unpleasant event, यानी कि किसी इवेंट के जो कि अनप्लीजेंट था उसके कॉन्सिक्वेंसेस, यानी कि उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो, ठीक है। सो आफ्टर मैथ का मतलब होता है कॉन्सिक्वेंसेस, यानी कि bad result. I hope this is clear. Next word पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है जियर। जियर का मतलब होता है ताना मारना, यानी कि rude and mocking remarks. For example कोई ताना कैसे मारता है? इस तरह से कि उसे चुभ जाए वो बात, इतनी रूड होती है कि वो चुप जाती है। कोई कोई मजाक में भी बोलता है, तो इसलिए यहाँ पे मोकिंग रिमार्क्स लिखा हुआ है कि मजाक मजाक में क्या करना, ताना मारना। और एक तो मजाक में ताना मारना और एक और एक रूडली ताना मारना, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, है ना। सो, ताना मारना दोनों का ही मतलब होता है, इसलिए जियर का मतलब होता है ताना मारना, यानी कि make rude and mocking remarks typically in a loud voice. Of course ये टाइपिकली लाउड वॉइस में ताना मारा जाता है, स्लो वॉइस में भी मार, मारा जाता है, ऐसी बात नहीं है कि लाउड में ही मारा जाता हो, स्लो में भी मारा जाता है, but typically at a loud voice, typically in a loud voice, ठीक है। सो जियर का मतलब होता है ताना मारना, यानी कि make rude and mocking remarks. Next word देखते हैं क्या है, हॉस्टिलिटी। हॉस्टिलिटी का मतलब होता है शत्रुता, यानी कि एनिमिटी। दो लोगों के बीच में हॉस्टिलिटी हो जाना, यानी कि शत्रुता हो जाना। हॉस्टाइल बिहेवियर, शत्रुता वाला बिहेवियर। अनफ्रेंडलीनेस, यानी कि फ्रेंडलीनेस ना होना दोनों के बीच में, ठीक है। अपोजिशन, यानी कि विद्रोही जो होता है, अपोजिशन दूसरी टीम का, ठीक है, दूसरी पार्टी का, उसको बोलते हैं अपोजिशन, यानी कि विद्रोही, विरोधी, ठीक है। सो विरोधी बोलते हैं ऑपोजिशन को। एंड हॉस्टिलिटी का मतलब होता है शत्रु, यानी कि एनमिटी, यानी कि शत्रुता, हॉस्टिलिटी का मीनिंग होता है, ठीक है। I hope this is clear. So hostile behaviour का मतलब है शत्रुता वाला बिहेवियर, अनफ्रेंडलीनेस होना ऑपोजिशन में, एंड हॉस्टिलिटी मतलब शत्रुता, यानी कि एनमिटी। नेक्स्ट देखिए क्या है, कंसिडर। कंसिडर का मतलब होता है इंटीग्रेटेड, यानी कि think carefully about something typically before making a decision, यानी कि किसी भी डिसीजन को लेने से पहले उसके बारे में केयरफुली सोचना, यानी कि थिंकिंग करना। सो, कोई भी डिसीजन हो उसको लेने से पहले अगर आप केयरफुली उसे उसके बारे में सोच रहे हो, अच्छे से सोच कर ही उसको ले रहे हो डिसीजन को, तो उसे बोलते हैं कंसिडर करना, ठीक है। कंसिडर का मतलब होता है think carefully, okay. So consider का मतलब होता है think carefully about something typically before making a decision. I hope this is clear. Next देखते हैं एनिहिलेशन। एनिहिलेशन का मतलब होता है विनाश, यानी कि डिस्ट्रक्शन, कंप्लीट डिस्ट्रक्शन और obliteration, that is called annihilation. यानी कि किसी भी चीज़ का, किसी भी बिल्डिंग का कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हो जाना, यानी कि पूरा विनाश हो जाना, उसे ऑब्लिट, जैसे डिस्ट्रक्शन होता है ना, उसका सिनोनिम ऑब्लिटरेशन भी होता है। सो एनिहिलेशन, ऑब्लिटरेशन, डिस्ट्रक्शन, इन सभी का मतलब होता है विनाश। मैंने कल आपको एक वर्ड बताया था कॉन्फ्लेग्रेशन, अगर आपको याद हो। कॉन्फ्लेग्रेशन का मतलब मैंने आपको बताया था कि जब आग से किसी चीज़ का विनाश होता है या डिस्ट्रॉय होती है कोई चीज़ फायर से, आग से, उसको बोलते हैं कॉन्फ्लेग्रेशन, है ना। सो कॉन्फ्लेग्रेशन में भी देखो कॉन्फ्लेग्रेशन, एनिहिलेशन, डिस्ट्रक्शन, ऑब्लिटरेशन, दोनों सारे मीनिंग कितने सिमिलर हैं। सभी के पीछे T I O N, T I O N, T I O N लगा हुआ है। सभी के पीछे क्या लगा हुआ है? टी आई ओ एन। ये हिंट देखिए आपने, सभी के पीछे टी आई ओ एन लगा हुआ है। कॉन्फ्लेग्रेशन, एनिहिलेशन, डिस्ट्रक्शन, ऑब्लिटरेशन, और सभी का मीनिंग सेम होता है, विनाश यानी कि डिस्ट्रॉय। ठीक है, सो ये हिंट थी छोटी सी, इसे याद रखिएगा। एनिहिलेशन का मतलब होता है विनाश यानी कि कंप्लीट डिस्ट्रक्शन और obliteration. I hope this is clear. Next देखिए क्या होता है, हेगेमोनी। और ये मैंने आपको कल भी कराया था, आज आपका रिवीजन हो रहा है इस वर्ड के लिए, इस वर्ड के लिए। ठीक है, सो हेगेमोनी कल मैंने आपको कराया था। कल मैंने आपको क्या मीनिंग बताया था आपका, आप पहले माइंड में खुद सोचिए, क्योंकि ये वीडियो, आ, ये जो वर्ड है वो मैंने कल की वीडियो में आपको कराया था हेगेमोनी। हेगेमोनी का मतलब होता है डोमिनेंस यानी कि प्रभुत्व, यानी कि कोई कंट्री जिसमें उसका जो राजा है या जो सबसे ऊपर पावर, राष्ट्रपति बोलो या प्रधानमंत्री बोलो, किसी किसी कंट्री में राष्ट्रपति होता है, किसी किसी कंट्री में प्रधानमंत्री होता है, तो जो सबसे ऊपर का जो है और उसका पूरी कंट्री पर डोमिनेंस होना यानी कि प्रभुत्व होना, यानी कि वो जो बोलेगा वही होगा, तो उसको बोलते हैं एक तरह से प्रभुत्व यानी कि डोमिनेंस। उसी को हम दूसरे वर्ड में क्या बोलते हैं, यानी कि डोमिनेंस का ही सिमिलर है हेगेमोनी। हेगेमोनी जो है वो डोमिनेंस का ही सिमिलर है। ठीक है, सो हेगेमोनी वर्ड आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए क्या होता है, परसुएड। परसुएड का मतलब क्या होता है, कन्विंस करना यानी कि मनाना। परसुएड का मतलब क्या होता है, किसी को मनाना। अब कैसे मनाना, उसको अच्छे से समझा के, उसको बोलना कि देखो रीजनिंग, यानी कि रीजनिंग का मतलब क्या है कि रीजनिंग से काम लो। रीजनिंग से काम लेने का मतलब होता है कि थोड़ा सोच विचार के काम लो, थोड़ा तर्क वतर्क मतलब तर्क के हिसाब से सोचो। ठीक है, तो किसी को मनाना, इस तरह से कन्विंस करना, induce someone to do something through reasoning और आर्ग्यूमेंट, यानी किसी को रीजनिंग एंड आर्ग्यूमेंट के थ्रू किसी को मनाना यानी कि इंड्यूस करना। इंड्यूस माने भी मनाना होता है। So induce someone to do something through reasoning और argument, that is called convince यानी कि परसुएड। सो कन्विंस तो आपने सुना ही होगा, कन्विंस का मतलब होता है मनाना, तो बस परसुएड का मीनिंग भी कन्विंस करना होता है। Okay, I hope this is clear. Next देखिए क्या है, वैंक्विश। वैंक्विश का मतलब होता है परास्त करना, किसी को बीट करना यानी कि पराजित कर देना। वैंक्विश का मतलब क्या होता है, किसी को पराजित कर देना। लाइक आप युद्ध में गए हो या फिर दो राजा युद्ध लड़ रहे हैं, उनकी सेना युद्ध लड़ रही है, तो एक राजा ने दूसरे राजा को हरा दिया, उसे बोलते हैं बीट करना यानी कि वैंक्विश करना। और वैंक्विश करने का एक और मीनिंग भी होता है, वो क्या होता है, डिसअपियर हो जाना यानी कि गायब हो जाना, सडनली एंड कम्प्लीटली, अचानक से एंड पूरी तरह से गायब हो जाना यानी वैंक्विश हो जाना।
आपने एक सुना होगा लाइक कोई स्टेन है मान लो कपड़े पे, तो उसको साफ़ किया तो वो कम्प्लीटली क्या हो गया, डिसअपियर हो गया, ठीक है, और उसे बोलते हैं क्या, वैंक्विश, यानी कि कम्प्लीटली डिसअपियर होना, सडनली डिसअपियर होना, उसे बोलते हैं वैंक्विश। एंड वैंक्विश का एक और मीनिंग होता है किसी को पराजित करना, यानी कि बीट करना। ओके, अब देखिए नेक्स्ट वर्ड क्या है, आउटरीच। आउटरीच का मतलब होता है एंगर, यानी कि गुस्सा। So an extremely strong reaction of anger, shock और इंडिग्नेशन, यानी कि एंगर यानी कि गुस्से का, शॉक का, जब हम शॉक हो जाते हैं, एंगर हो या शॉक हो या इंडिग्नेशन हो, इन तीनों का जो गुस्सा होता है, यानी कि एक एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होता है, उसको बोलते हैं आउटरीच। यानी कि आउटरीच का मतलब एक तरह से हो गया एक्सट्रीम एंगर, बहुत बड़े लेवल वाला गुस्सा, उसको बोलते हैं क्या, एक्सट्रीम एंगर। और एक्सट्रीम एंगर को आप दूसरे वर्ड में क्या बोलोगे, आउटरीच। क्या बोलोगे, आउटरीच। ठीक है गाइस, सो इस तरह से हमने 20 वर्ड्स कंप्लीट कर लिए हैं आज के सेशन के। अब मैं कराती हूँ आपको इन सभी वर्ड्स का रिवीजन। सो देखिए, हमने सबसे पहले वर्ड देखा था जेपर्डी, जिसका मतलब होता है रिस्क, यानी कि जोखिम लेना। पीजेंट का मतलब मैंने आपको बताया था फार्मर क्लास, यानी कि फार्मर क्लास का कोई मेंबर, उसको बोलेंगे पीजेंट, पेजेंट। ठीक है, नेक्स्ट बताया था एक्सटोल। एक्सटोल का मतलब होता है प्रेज करना, प्रशंसा करना, that is called extol. Clumsy का मतलब मैंने आपको बताया था किसी पर्सन का ऑकवर्ड होना, यानी कि बेढंगा, यानी कि आ, किसी की मूवमेंट ऑकवर्ड हो तो उसको बोलेंगे क्या, क्लमजी। हार्बिंगर, हार्बिंजर, हार्बिंजर का मतलब मैंने आपको बताया था प्रीडिसेसर, यानी कि पूर्वज, जो पूर्वज होते हैं वो, उनको क्या बोलते हैं, हार्बिंजर। ठीक है, हार्बिंजर किसको बोलते हैं, पूर्वजों को। नेक्स्ट था क्वेंच। क्वेंच का मतलब मैंने आपको बताया था संतुष्ट, यानी कि सेटिस्फाई होना, अपनी प्यास बुझाना एक तरह से। आप थर्स्टी हो, आपने अपनी प्यास बुझाई, आपने खुद को क्या किया, क्वेंच किया। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड मैंने आपको बताया था रैंगलिंग। रैंगलिंग का मतलब होता है बार्गेनिंग, यानी कि मोल भाव करना। ठीक है, रैंगलिंग मतलब बार्गेनिंग। पीची का मतलब होता है गुड, यानी कि अच्छी। अगर कोई चीज़ अच्छी है तो आप उसे पीची बोल सकते हो, या फिर अगर किसी कलर का पीच, आ, किसी ड्रेस का कलर पीच जैसा है तो आप उसे पीची बोल सकते हो। बीविच, बिविच का मतलब होता है अट्रैक्टिव, यानी कि आकर्षक। बिविच का मतलब क्या होता है, अट्रैक्टिव होना किसी चीज़ का, यानी कि आकर्षक होना, उसे बोल सकते हैं बिविच। या फिर दूसरा मीनिंग मैंने आपको बताया था कि कोई पर्सन जो दूसरे पर्सन को अपने वश में कर ले मैजिक के द्वारा, उसको भी बोलते हैं मैजिक के द्वारा किसी को वश में करना, यानी कि अपने कंट्रोल में करना, that is also called bewitch. Okay, next word था एक्सियम। एक्सियम का मतलब था सेइंग, यानी कि कहावतें। सो कहावतें जो होती हैं उनको हम सेइंग भी कहते हैं और एक्सियम भी कहते हैं।
नेक्स्ट वर्ड था इनएक्सप्लिकेबल। इनएक्सप्लिकेबल का मतलब होता है अनएक्सप्लेनेबल, यानी कि कोई चीज़ जो कि रहस्यमय हो, जिसको एक्सप्लेन ना किया जा सके, that is called inexplicable. So inexplicable का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए क्या होता है आफ्टरमैथ। आफ्टरमैथ का मतलब होता है परिणाम, यानी कि रिजल्ट। और कैसा result? Bad result. So bad result को ही बोलते हैं क्या? आफ्टरमैथ। नेक्स्ट था जियर। जियर का मतलब होता है ताना मारना, यानी कि रूड कमेंट करना या रूड रिमार्क करना, तो किसी को ताना मारना, दैट इज कॉल्ड जियर। ठीक है, जियर का मतलब क्या होता है? ताना मारना, यानी कि लाउड वॉइस में किसी को रूडली रिमार्क करना, यानी कि ताना मारना। नेक्स्ट क्या होता है? हॉस्टिलिटी। हॉस्टिलिटी का मतलब होता है शत्रुता, यानी कि एनमिटी। हॉस्टाइल बिहेवियर होना किसी पर्सन के अंदर, यानी कि अनफ्रेंडलीनेस होना, उसे कहते हैं हॉस्टिलिटी, यानी कि शत्रुता, एनमिटी। नेक्स्ट वर्ड था गाइस कंसिडर। कंसिडर का मतलब होता है इंटीग्रेटेड, यानी कि किसी भी काम को करने से पहले उसके बारे में सोचना, केयरफुली सोचना, that is called think carefully, और उसी को हम बोलते हैं कंसिडर। किसी चीज़ को कंसिडर करना यानी कि उसके बारे में सोचना, think carefully about something is called consider. Okay, next word था गाइस एनिहिलेशन। सो एनिहिलेशन का मतलब मैंने बताया था आपको, एनाइलेशन बोलते हैं इसको। एनाइलेशन का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन, यानी कि विनाश। अनाइलेशन का मतलब क्या होता है? डिस्ट्रक्शन, यानी कि विनाश। कंप्लीट डिस्ट्रक्शन और ऑब्लिटरेशन, किसी चीज़ का कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हो जाना, पूरी तरह से किसी चीज़ का मिट जाना, दैट इज कॉल्ड अनाइलेशन, यानी कि विनाश। और कॉन्फ्लिग्रेशन का मतलब भी होता है विनाश, है ना। हैगेमोनी, हैगेमोनी का मतलब मैंने आपको कल भी बताया था, डोमिनेंस यानी कि प्रभुत्व, यानी कि किसी कंट्री का अपने लोगों पर एक तरह से क्या हो, डोमिनेंस हो, किसी एक पर्सन, मान लो किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का या फिर किसी सोशल ग्रुप का किसी दूसरे ग्रुप पर या फिर लोगों पर क्या हो, प्रभुत्व हो, यानी कि डोमिनेंस हो, तो that is called hegemony. Okay, next होता है गाइस परसुएट। परसुएट का मतलब होता है कन्विंस करना, यानी कि किसी को मनाना। परसुएट का मतलब क्या होता है? किसी को मनाना, यानी कि किसी को इंड्यूस करना, induce someone to do something through reasoning और आर्ग्यूमेंट। इंड्यूस मतलब एक तरह से भड़काना भी होता है, किसी को भड़काना, इंड्यूस मतलब भड़काना, किसी को क्या करना, भड़काना किसी काम को करने के लिए, ठीक है। तो that is also called, and इसका मतलब ये भी होता है किसी को मनाना, यानी किसी रूठे हुए को मनाना, कन्विंस करना, that is called persuade. Next देखिए क्या होता है, वैंक्विश। वैंक्विश का मतलब होता है परास्त करना, किसी को बीट करना, किसी को परास्त करना, बीट करना, दैट इज कॉल्ड वैंक्विश। इसके अलावा गायब हो जाना एकदम से, that is also called vanquish. Okay, next word था आउटरेज। आउटरेज का मतलब था एंगर, यानी कि गुस्सा।
So outrage का मतलब होता है एंगर, लेकिन कैसा anger? Extreme anger. So if you are if you are extremely angry then you are in outrage. Okay, so I hope this is clear. And इस तरह से हमने गाइस सभी इंपॉर्टेंट वर्ड्स का रिवीजन भी कर लिया है और उन्हें अच्छे से समझ भी लिया है। एंड इसी तरह से मैं डेली आपको vocab की वीडियो प्रोवाइड करती रहूँगी। एंड टारगेट मेरा यही रहता है कि आपको वीडियो एंड होते होते सारे वर्ड्स माइंड में सेट हो जाएं। एंड I hope आपके माइंड में सेट हो गए होंगे। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको यूज़फुल लगी है। आपको अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप एंड चैनल से जुड़ना है तो उसका link description box and comment box में दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप एंड चैनल से जुड़ सकते हैं और अपने डाउट्स को डिस्कस कर सकते हैं। आपको अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप एंड चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं। सो गाइज़, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट करके मुझे बताएं अगर आपको कोई डाउट है तो, और कमेंट करके आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि आपको इस वीडियो से कितनी हेल्प हो रही है। सो, मुझे बहुत खुशी मिलेगी अगर आपको इस वीडियो से हेल्प हो रही है। तभी मैं इस वीडियो सेशन को आगे कंटिन्यू भी रखूँगी। अगर आपके व्यूज़ आएंगे, अगर आपके कमेंट्स एंड रिव्यूज़ आएंगे तो मैं इस वीडियो को यानी कि इस सेशन को आगे भी कंटिन्यू रखूँगी आपके लिए। सो गाइस, इस वीडियो को शेयर आप कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, टेलीग्राम पर। सो जहाँ पे भी आप इसे शेयर कर सकते हैं, शेयर करके सभी को हेल्प कीजिए, सभी की हेल्प कीजिए, क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो है तो ये सभी तक जाने ज़रूरी है। सभी को इसका प्रॉफिट मिलना चाहिए, सभी को इसका लाभ मिलना चाहिए। तो शेयर, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को आगे आने वाली ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए। इसके अलावा 5 पीएम पर होता है लाइव सेशन, तो आपने अभी तक 5 पीएम वाला लाइव सेशन अटेंड नहीं किया है तो आप आज के दिन 5 पीएम वाले लाइव सेशन के लिए तैयार रहिएगा। एग्जैक्ट 5 पीएम पर हमारा लाइव सेशन यानी कि लाइव क्विज सेशन, जिसमें हम क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं एंड क्विज के रूप में सारे क्वेश्चंस को करते हैं और फिर मैं सारे क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन भी देती हूँ। तो वो अगर आपको अटेंड करना है और अपने ग्रामर के डाउट्स क्लियर करने हैं तो आप आज शाम का 5 बजे वाला लाइव सेशन अटेंड कर सकते हैं। और डेली होता है, सो आप डेली 5 पीएम पर उस लाइव सेशन को अटेंड कर सकते हैं। सो गाइस, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, BELL ICON को दबा दीजिएगा आगे आने वाली ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस को देखने के लिए। Thanks for watching the video.